हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-01 प्राचीन और मध्ययुगीन समाज के बारे में पढ़ने वाले हैं। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर में आज हम यूनिट सिक्स के बारे में बात करेंगे। इसके अंदर में हम देखेंगे कि कौन-कौन से चैप्टर्स आते हैं, किस तरह के टॉपिक्स हैं इन चैप्टर्स के अंदर में, किस तरह के क्वेश्चंस बनते हैं, Exam में पूछे जाने का पैटर्न क्या होता है क्वेश्चंस का, और उनका आंसर हम कैसे लिख सकते हैं। तो इन सभी चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। साथ साथ में दोस्तों, ये वीडियो आप सभी स्टूडेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट भी होने वाली है, क्योंकि कल आपका Exam है, तो आपको जो भी चैप्टर हम पढ़ते हैं तो उसका एक आइडिया मिल जाएगा, बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा कि हाँ, इस चैप्टर के अंदर में ये चीज़ पढ़ना है और इसका इंपॉर्टेंट टॉपिक या क्वेश्चन ये है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हम अपना टॉपिक। सबसे पहले मैं बात करूँ यूनिट सिक्स का, हमारा नाम है सामंतवाद। सामंतवाद होता क्या है, तो इसको इंग्लिश में कहते हैं फ्यूडलिज्म। ठीक है, जो फ्यूड सबसे बना है, जर्मनी शब्द फ्यूड से बना हुआ है, जिसका अर्थ होता है भूमि का टुकड़ा। ये देखो, अलग-अलग संदर्भ में इसका अलग-अलग डेफिनेशन बनता है। भारत के संदर्भ में इसका डेफिनेशन अलग है और यूरोप के संदर्भ में डेफिनेशन अलग है। तो जो अभी हम पढ़ रहे हैं वो यूरोप के संदर्भ में पढ़ रहे हैं। इससे पहले जो आपने जो दूसरी बुक्स पढ़ी थी उसमें हमने भारत के संदर्भ में बात किया था। यहाँ पे यूरोप के संदर्भ में कहते हैं तो भूमि का टुकड़ा, ठीक है, राजा द्वारा किसी को दान में दिया गया, ठीक है, भूमि के टुकड़े को हम सामंतवाद, ठीक है, फ्यूडलिज्म कहते हैं, फ्यूड कहते हैं, इस तरह से माना जाता है। इसकी शुरुआत कहाँ होती है, तो यूरोप में मेनली बेसिकली शुरुआत होता है। चलिए इस यूनिट के अंदर में कौन-कौन से चैप्टर पढ़ने और किस चैप्टर का क्या टॉपिक है उसके बारे में बात करूँ तो हमारा चैप्टर नंबर बीस, जिसमें हम बात करते हैं सामंतवाद पर विभिन्न दृष्टिकोण। यहाँ पर अलग-अलग इतिहासकारों के द्वारा, अलग-अलग विचारकों के द्वारा क्या माना गया कि सामंतवाद किस प्रकार का है, ठीक है, उसको लेकर यहाँ पे दृष्टिकोण के बारे में आता है। तो यहाँ पे कई सारे इतिहासकार आते हैं, उनके बारे में पूछा जाता है कि मार्क ब्लॉक, जैसे मान लो फॉर एग्जांपल मार्क ब्लॉक ने सामंतवाद पर क्या बोला, उनका क्या मानना था, उनका क्या विचार था, ठीक है, वो बता सकते हो। पर नॉर्मली इस चैप्टर के अंदर में दो टॉपिक्स बनते हैं। पहला टॉपिक आता है या पहला क्वेश्चन आता है यूरोप में सामंतवाद, ठीक है, यूरोप में सामंतवाद किस प्रकार का था ये आपको बताना है, ठीक है। दूसरा यहाँ पे बनता है सामंतवादी क्रांति, ठीक है, जो सामंती क्रांति चली, ठीक है, पूरा यूरोप के अंदर में सामंतवादी क्रांति हुई, वो किस प्रकार का रहा। तो यहाँ पे दो क्वेश्चन सामंतवाद से बनकर आते हैं। यहाँ पे इक्कीसवें चैप्टर की अगर मैं बात करूँ तो इक्कीसवें चैप्टर में हम बात करते हैं सामंतवाद रूप और संरचनाएं, ठीक है। जब सामंतवाद के हम संरचनाओं के बारे में बात करते हैं कि किस प्रकार का है सामंतवाद का स्ट्रक्चर क्या है, तो सबसे पहले आता है कि सामंती व्यवस्था किस प्रकार का है, सामंतवाद के अंदर में किस प्रकार से पूरी व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाया जाता है, किस तरह की व्यवस्था है, वहां पे ये क्वेश्चन बन जाता है। साथ साथ में अगर आप इस व्यवस्था को पढ़ रहे हो तो इसके अंदर में तीन चीजें और पढ़नी होती है कि फीफ क्या है, ठीक है, मैनर क्या है, ठीक है, मैनर क्या है, और साथ साथ में नाइट क्या है, ठीक है। तो नाइट रक्षक को कहा जाता था, जो रक्षक होते थे, बॉडीगार्ड्स होते थे, उनको नाइट के तौर पे जाना जाता था। तो फीफ और मैनर क्या है, इस तरह से सारे टॉपिक्स भी इसके अंदर में कवर हो जाते हैं, तो इनको आप पढ़ सकते हो। अगला चैप्टर की मैं बात करूँ, चैप्टर नंबर बाईस, इसके अंदर हम बात करते हैं कि सामंतवाद के चरण क्या हैं। तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एक अभी स्टूडेंट का मैसेज भी आ रखा था ग्रुप के अंदर में, तो मैं सोच रहा था रिप्लाई करूं, बट फिर मैंने सोचा कि कुछ नहीं, इस वीडियो के अंदर मैं बता देता हूँ, ज़्यादा बेटर रहेगा, सभी स्टूडेंट्स को पता चल पाएगा।
सामंतवाद के चरण की अगर मैं बात करता हूँ कि सामंतवाद का चरण क्या है, तो देखो नॉर्मली किसी चीज़ का विस्तार हो रहा है, ठीक है, तो उसको दो स्टेज में बांट दिया गया है सामंतवाद को कि पहले स्टेज में जो विस्तार का रूप था इतना था, दूसरे स्टेज में विस्तार का रूप इतना है। तो पहले चरण के अंदर में हम बात करते हैं नौवीं से ग्यारहवीं शताब्दी के बीच का टाइम पीरियड, दूसरे चरण के अंदर में हम बात करते हैं ग्यारहवीं से चौदहवीं शताब्दी के बीच का टाइम पीरियड। तो पहले चरण के अंदर में देखते हैं कि भाई नई नई तकनीकों का उपयोग हो रहा है, ठीक है, कृषि में वृद्धि हो रही है पर उस तरीके से नहीं जा रहा है, मतलब कृषि व्यवस्था खत्म होती जा रही है सामंतवाद के कारण से, ठीक है। रीज़न क्या है, देखो सामंतवाद भारतीय संदर्भ में भी हमने पढ़ा तो राजा और जो निम्न वर्ग था उसके बीच में एक तरह से खाई का काम करता है, जिससे ना दोनों के बीच में दूरी आ जाती है। तो सेम चीज़ सेम पैटर्न वहाँ पर भी यूरोप में भी देखने के लिए मिलता है हमें, ठीक है। तो इसके कारण से यहाँ पर चीज़ें खराब हो रही होती है सामंतवाद के कारण से। यहाँ पे जब हम सेकेंड स्टेज में बात करते हैं तो यहाँ पे जनसंख्या में वृद्धि हो चुकी होती है, ठीक है। फसलों फसलें फसलों की जो वृद्धि होती है अना का खपत में या फिर उत्पाद पैदावार में उस तरह से वृद्धि नहीं होती जितना होना चाहिए। तो यहाँ पे दूसरी स्टेज में हम चरण में बात करते हैं कि सामंतवाद दूसरे स्टेज में किस प्रकार का रहा। तो दो स्टेज सामंतवाद को विकसित होते हुए दिखाता है कि पहले स्टेज में नौवीं से ग्यारहवीं शताब्दी की हम बात करते हैं, दूसरे स्टेज के अंदर हम बात करते हैं ग्यारहवीं से चौदहवीं शताब्दी के स्टेज के अंदर में कि किस तरह से सामंतवाद विकसित हुआ था। पहले स्टेज में हम बताते हैं कि यार किसान था नॉर्मल, ठीक है, उसकी पैदावार कम हो रही थी, चीज़ें इस तरह से थी, तकनीक का इस्तेमाल किया जा रहा था, फिर भी नहीं बढ़ रहा था आगे। सेकेंड स्टेज में बताते हैं कि जनसंख्या बढ़ गई और प्रॉब्लम, जनसंख्या बढ़ने मतलब और प्रॉब्लम, ठीक है, जनसंख्या बढ़ी, नई तकनीकों का उपयोग हुआ, फिर भी फसल आगे नहीं बढ़ रही, या फसल की पैदावार भी हो रही है तो खपत ज़्यादा बढ़ गई है। तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे हम दिखाते हैं कि सामंतवाद का इम्पैक्ट किस तरीके से पड़ रहा है, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे तेईसवां जो चैप्टर हमारा आएगा, तेईसवें चैप्टर में हम बात करते हैं व्यापार और सामंतवाद का ह्रास का, कि सामंतवाद का पेन पतन किस प्रकार से हो रहा है, ह्रास किस प्रकार से हो रहा है। तो इसमें कुछ खास इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं है, बट यहाँ पे एक इतिहासकार के बेस्ड टॉपिक बनता है जिसके अंदर में आता है हेनरी पिनेरी, ठीक है, हेनरी हेनरी पिनेरी करके जो इतिहासकार थे उनको उनके रिलेटेड रिलेटेड आ जाता है कि सामंतवाद का पतन किस प्रकार से हो वो बताइए, ठीक है। तो सामंतवाद के पतन को लेकर हेनरी पिनेरी ने पूरा टिप्पणी किया है। अगर हेनरी पिनेरी की बात करोगे तो 1920 से लेकर 1930 के बीच में इनकी विचारधारा आई, ठीक है, जिसके अंदर में वो सामंतवाद के पतन की बात करते हैं। हेनरी पिनेरी खुद एक बेल्जियन इतिहासकार रहे, ठीक है, बेल्जियन से बिलोंग करते थे और वो इतिहासकार है जिन्होंने सामंतवाद के पतन का ह्रास का पूरा प्रक्रिया को समझाया है, ठीक है, तो वो आप यहाँ पे बता सकते हो। तो दोस्तों यूनिट सिक्स के अंदर में हमें यही पढ़ना था, ये जानना था। I hope so आपको समझ में आया होगा। इसमें जो मेनली टॉपिक है कि सामंतवाद का विस्तार किस प्रकार से हुआ, यूरोप में सामंतवाद क्या है, ठीक है, और सामंतवाद के दो चरण, विस्तार का जो स्वरूप है वो बताइए, और हेनरी पिनेरी वाला, ये तीन टॉपिक जो है इंपॉर्टेंट है। सामंतवाद का विस्तार, सामंतवाद की जो विस्तार के अंदर चरण एक चरण दो वो दोनों पूरा, और हेनरी पिनेरी वाला, ये तीन चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप इसको कर सकते हो, समझ में आएगा I hope so. अगर कुछ कन्फ्यूजन हो तो कमेंट करके पूछ सकते हो।
ठीक है, कल Exam भी है तो Exam के लिए एक सजेशन भी देना चाहूँगा आप सभी स्टूडेंट्स के लिए। अगर आप MA history MHI-01 के लिए तैयारी कर रहे हो तो दो वीडियो The e nub पे पहले से डली हुई है, जिसके अंदर में एक वीडियो में लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर है और एक में ऑल इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, तो दोनों को देखोगे तो भी आपका 95% syllabus कवर हो जाएगा। इन वीडियोज़ की जरूरत नहीं पड़ने वाली है फिर आपको। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me. जो भी आपका फीडबैक हो, फीडबैक हो आप कमेंट करके दे सकते हैं। Thank you so much, bye bye, take care, all the best.